नमस्कार दोस्तों, आज है 17 सितंबर 2018 और हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज का करंट अफेयर। करंट अफेयर के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको आज हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। इसका Pdf आपको हम देते हैं। इसको पाने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सबसे पहले करंट का अपडेट हम यहाँ पर देते हैं आपको रोज़ सुबह चार बजे, जिससे आप सुबह से लेकर रात तक जब भी आपके पास समय हो आसानी से इसको देख सकें। कई लोगों की शिकायत है कि टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो रहा है। मैं उनसे कहना चाहता हूं कि वो पहले टेलीग्राम डाउनलोड कर लें ऐप, उसके बाद में रजिस्टर्ड कर लें एक नंबर से, जैसे आप व्हाट्सएप चलाते हैं उसी तरीके से किसी नंबर से आप इसको रजिस्टर्ड कर लीजिए, ओटीपी डाल दीजिए और उसके बाद में यहाँ पर जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक ओपन करिए, IAS Prep का पेज खुलेगा। इंटरनेट ध्यान रखिएगा आपका सही होना चाहिए। एक बार आप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको निरंतर Pdf और अन्य सामग्री मिलती रहेगी। मैं ओम पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं आज का पहला प्रश्न। दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप 2018 किस देश ने जीता है ना? इसको S A F F SAFF cup भी कहते हैं। तो ये किसने जीता? तो ये कप जीता है Maldives ने। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। Maldives ने इसको किसको हरा कर जीता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत हारा है, ठीक है ना। और Maldives को ये जीत 2008 में अपने पहले सैफ कप खिताब के 10 साल बाद प्राप्त हुई है। 2008 में पहला जीता था इसने और उसके 10 साल बाद अब की बार 2018 का इसने जीता है। Maldives देखिए, ये ये है Maldives, कई अलग अलग छोटे छोटे द्वीप हैं। माले इसकी राजधानी है। आप मैप खोलेंगे तो इंडिया से साउथ वेस्ट में जाएंगे, आपको मैप में ये इंडियन ओशियन में मिलेगा। ये देखिए, ये इंडियन ओशियन है और इसके लेफ्ट में अरेबियन सी भी है पश्चिम साइड में, और लक्षद्वीप सी इधर पड़ता है। तो ऐसे इसको आप मैप देखते रहा करिए, जिससे आपकी तैयारी मैप की जो है वो हो जाती है, तो उससे बहुत कुछ समझ में आने लगता है, आसानी होती है। दूसरा प्रश्न है, पोलैंड में सिलेशियन ओपन बॉक्सिंग में एमसी मैरी कॉम ने किस श्रेणी में स्वर्ण जीता? किस श्रेणी में इन्होंने स्वर्ण जीता है ये बताना है आपको। तो ये उत्तर है इसका 48 किलोग्राम वर्ग में इन्होंने जीत जीता है। 48 किलोग्राम वर्ग में ये जीती है। ए ऑप्शन इसका सही है। और इनका ये इस 48 किलोग्राम की श्रेणी में तीसरा स्वर्ण है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पांच बार वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियन रह चुकी हैं। भारतीय हैं ये तो आप जानते ही हैं, पांच बार रह चुकी हैं, पांच बार ये स्वर्ण जीत चुकी हैं उसमें। और 48 किलोग्राम वर्ग में इनका ये सिलेशियन ओपन बॉक्सिंग में ये तीसरा स्वर्ण रहा है। ज्योति गुलिया, एक और ये ध्यान रखिएगा, इन्होंने गिल्बिस पोलैंड में महिलाओं के लिए सिलेसियस ओपन मुक्केबाजी टूर्नामेंट की इक्यावन किलोग्राम युवा श्रेणी में देश का अकेला स्वर्ण पदक जीता है। तो इक्यावन में इन्होंने जीता है ज्योति गुलिया ने। एक प्रश्न ये भी आपका तैयार हो गया। मैरी कॉम के बारे में अगर थोड़ी सी और बात करें तो मैंगते चंगनेई जैंग मैरी कॉम इनका पूरा नाम है। एम सी मैरी कॉम एक मार्च उन्नीस सौ तिरासी को ये जन्मी और ये मणिपुर की रहने वाली मूल निवासी वहाँ की हैं। 2012 के लंदन ओलंपिक में कांस्य 2010 के एशियाई खेल में कांस्य और 2014 के एशियाई खेल में इन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया था। तो ये भी रिकॉर्ड इनके नाम है। एक बार पीसीएस ने इनके व्यक्तिगत, यूपी पीसीएस ने इनके व्यक्तिगत जीवन से प्रश्न पूछा था कि इनके बच्चे कितने हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इन्होंने तीन बच्चे हैं, ठीक है ना। मैरी कॉम फिल्म आपने देखी है? तो मैरी कॉम फिल्म में जुड़वा बच्चे जो दिखाए गए हैं, उसके बाद एक बच्चा इनको और है। तो जब आप फिल्म देखा करिए तो कम से कम जब किसी, जैसे कोई बायोपिक है तो ये छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान में रखा करिए। उस समय फिल्म आई थी इसीलिए पीसीएस ने पूछा था, यूपी पीसीएस ने। तीसरा प्रश्न है, इसरो की कहाँ से अपने ध्रुवीय कक्षा उपग्रह प्रक्षेपण वाहन PSLV C forty two launch किया इसरो ने? ये एक्चुअली जब मैं इस प्रश्न को टाइप कर रहा था उस समय ये था कि करेगा, लेकिन बाद में ये क्या हुआ, फिर मेरे पास थोड़ी देर बाद खबर आई, मतलब मैंने, मेरे पास क्या इसरो ने स्पेशली भेजा नहीं था, मैंने सर्च किया तो पता चला ये लॉन्च दस बज के छब्बीस मिनट पे शायद ये लॉन्च हो चुका था। करेक्ट इसको मत मानिएगा, न्यूज़ शायद मुझे इतने बजे मिली थी, तो तब मैंने इसको फिर से अपडेट किया। तो लॉन्च कहाँ से किया? ये श्री हरिकोटा से किया है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। और इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, सतीश धवन स्पेस सेंटर के नाम से इसको जाना जाता है, जो श्री हरिकोटा का लॉन्च पैड है। और इसमें नोवासार और एस वन फोर ये दो उपग्रह इसने भेजे हैं और ये दोनों यूके के हैं, है ना, यूनाइटेड किंगडम के हैं। दोनों उपग्रहों को पाँच सौ तिरपन किलोमीटर सूर्य सिंक्रोनस कक्षा में लॉन्च करने की योजना है। P S L V C forty two जो यूनाइटेड किंगडम से अवलोकन उपग्रहों को ले जाएगा, इस वर्ष का पहला वाणिज्यिक लॉन्च है। इस वर्ष का अगर आपसे पूछा जाए तो ये पहला वाणिज्यिक लॉन्च आप कह सकते हैं। इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसके अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर के सिवान, और इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, कर्नाटक में। अगला प्रश्न है, वनस्पति संरक्षण और वनस्पति रंगरोध और ऑन एयर सेवाओं में सहयोग पर भारत ने किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ये देश है Serbia. हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो तीन देशों की यात्रा पर हैं, Serbia, माल्टा और रोमानिया। Serbia की यात्रा आज वो निपटाकर माल्टा की ओर रवाना हुए हैं। तो Serbia के साथ ये समझौता हुआ है और यहाँ के उपराष्ट्रपति और वहाँ के राष्ट्रपति ने मिलकर ये समझौता किया है। सत्रहवीं वर्षगांठ ये लोग मना रहे हैं भारत और Serbia अपने बीच कूटनीतिक संबंधों की। देखिए ये Serbia है, ठीक है ना, और इसकी सीमा देखिए किससे किससे मिलती है। ऊपर हंगरी है, ये क्रोएशिया है और ये बोस्निया एंड हर्जेगोविना है और ये मॉन्टेनेग्रो, ये कोसोवो, ये बुल्गारिया और ये रोमानिया, ठीक है ना। तो इनसे इनकी इसकी सीमा मिलती है और इसकी जो राजधानी है Serbia की, उसको भी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये बेलग्रेड है, बेलग्रेड ही तो है।
तो ये इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। ध्यान ये चेक कर लीजिएगा बेलग्रेड राजधानी है कि नहीं। अगर मैं गलत बोला हूँ तो आप बताइएगा, कभी-कभी मुझे भी फैक्ट याद नहीं आता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न, वाराणसी में पंद्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस किस तिथि में आयोजित की जाएगी? तो पंद्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस की आयोजन तिथि आपको बतानी है और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें चेंजेस किए गए हैं। तो यह है 21 से 23 जनवरी 2019 के बीच में इसको आयोजित किया जाएगा। पहले इसको, वैसे तो ये 7 से 9 जनवरी को मनाने का निर्णय लिया गया होता ही है, और दो हज़ार नौ, दो हज़ार तीन में तत्कालीन जब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे तब ये शुरू हुआ था। 9 जनवरी को ही देश के पहले प्रवासी भारतीय यानी महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, उसी के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने इस प्रवासी भारतीय दिवस की तारीख को बदलकर 21 से 23 जनवरी के बीच वाराणसी में मनाने का निर्णय लिया है। 15 से पहले ये रखी गई थी, लेकिन ये कुंभ मेला होना है कहाँ, इलाहाबाद में, इस कारण से इसको चेंज किया गया है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, ट्रेजर्ड एपिल्स पुस्तक के एपिसल्स, सॉरी सही उच्चारण यह है, ट्रेजर्ड एपिसल्स, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक है नटवर सिंह की। बी ऑप्शन सही है। नटवर सिंह कौन थे? ये पूर्व विदेश मंत्री थे और ये कांग्रेस गवर्नमेंट में विदेश मंत्री रह चुके हैं। इन्होंने एक पुस्तक लिखी है, उसमें कहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 1975 में आपातकाल लागू कर और उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन ब्लू स्टार को मंजूरी देकर दो गंभीर गलतियां की थी, है ना। बाद में उन्होंने ये भी लिखा है कि ये बहुत अच्छी प्रधानमंत्री थी और महान थी, ताकतवर प्रधानमंत्री थी। अच्छी नहीं, ताकतवर और महान लिखा है, अच्छा होना दूसरी बात है। तो ये नटवर सिंह जी हैं, इनकी फ़ोटो भी आप देख लीजिए, काफ़ी बुजुर्ग भी हैं। इन्होंने अपने विचार व्यक्त किए हैं। hauti या हूती विद्रोहियों का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? तो ये प्रश्न आप सोचेंगे करंट में कहाँ से आ गया, एस ये चर्चा में था इसलिए हमने आपके सामने प्रस्तुत किया है। तो इनका संबंध यमन से है और ये hauti, इनको हूसी के नाम से भी जाना जाता है। ये यमन का अल्पसंख्यक सिया समुदाय है और यमन में सुन्नी जनसंख्या लगभग साठ प्रतिशत है और जबकि सिया जनसंख्या पैंतीस प्रतिशत है। और वहाँ पे बवाल चला करता है, विवाद चला करता है। हूती स्वयं को अंसार अल्लाह, अल्लाह के समर्थक के नाम से प्रतिष्ठित करते हैं। ये जैदी सिया समूह के हैं जो सियाओं में भी अल्पसंख्यक समूह है और इन्होंने अपने संगठन का नाम हुसैन बद्रेदीन अल हूती के नाम पर रखा है। इंपॉर्टेंट ये है यहाँ पर जो ध्यान रखना है वो है कि 2011 से क्रांति में इन्होंने भाग लेना शुरू किया और उन्होंने दावा किया है कि उनका साद और अल जाफ नामक दो गवर्नमेंट पर कब्जा हो गया है और तीसरे गवर्नमेंट हज़ाफ पर कब्जे के करीब है और यमन की राजधानी क्या है, सना, उन्होंने नियंत्रण में उनकी ये मदद करेगी। तो ये सारी चीज़ें आप थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहते हैं तो आपको ध्यान में रहती हैं। सना याद रखिएगा कि इसकी यमन की राजधानी है।
अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 के अंत तक किस महाद्वीप में गर्मी और सर्दी में समय बदलने की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी? यानी कि पहले थी तो ऐसी प्रक्रिया ये अपनाई जाती थी यूरोप में। सी ऑप्शन इसका सही है। अब यहाँ पर यह समाप्त कर दी जाएगी। यूरोपीय ट्रांसपोर्ट कमिश्नर बियोलेता वल्क ने बताया कि यूरोपीय संघ के सभी देशों में अक्टूबर 2019 के अंत तक गर्मी और सर्दी में समय बदलने की प्रक्रिया को खत्म कर दिया जाएगा। और इस समय प्रक्रिया का इस्तेमाल, जो ये समय प्रक्रिया है, इस समय की बात नहीं है, समय प्रक्रिया, इसका जो इस्तेमाल विश्व युद्धों के समय ऊर्जा संरक्षण के साधन के रूप में होने के साथ साथ 1970 के दशक में तेल समस्या जब हुई थी उस समय किया जाता था, लेकिन इससे समस्याएँ भी आती हैं, तो इसको अब समाप्त कर दिया जाएगा। यानी कि सारे देशों का ये जो सिस्टम था समय बदलने का ग्रीष्म और शीत में, ये समाप्त हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस धावक ने बर्लिन में मैराथन में नया विश्व कीर्तिमान बनाया? तो ये है इलियुद किपचोगे। ए ऑप्शन इसका सही है, इलियुद किपचोगे। और ये है, इनकी फोटो आप देख लीजिए। इन्होंने जो रिकॉर्ड बनाया है ये कीनिया के हैं, सबसे पहले ये भी आप ध्यान रखिएगा, कीनियाई हैं ये, और 33 साल के हैं, दो घंटे एक मिनट उनतालीस सेकंड रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है इस ओलंपिक का, सॉरी मैराथन का, इस मैराथन का। और इन्होंने रिकॉर्ड जो तोड़ा है वो डेनिस किमेतो, इनका रिकॉर्ड था एक मिनट अट्ठारह सेकंड इनसे ज़्यादा था, यानी कि इनका है दो घंटे एक मिनट उनतालीस सेकंड, तो उनका कितना हो जाएगा दो घंटे दो मिनट और सत्तावन सेकंड। देखिए एक एक मिनट एक एक सेकंड की कितनी वैल्यू होती है। मैं बार बार आपसे कहता रहता हूँ कि अपने टारगेट को पाने के लिए आप, आप एक एक सेकंड का उपयोग कीजिए, मिनट नहीं एक सेकंड का, तब जाके आपको अपना सपना, अपना टारगेट अचीव हो पाएगा। और एक गोल रखिए, सुबह उठिए तो उसको सोचिए और फिर पूरा दिन उसके लिए काम करिए, और सोने से पहले अगले दिन का गोल फिर से निर्धारित कर लीजिए। तो ये इलियुद किपचोगे, ठीक है ना। इसमें जो दो नाम है, जी लक्ष्मण और स्वाति बधावे, ये हमारे धावक हैं भारतीय, और ये मैराथन में हिस्सा लेते हैं, ध्यान रखिएगा। अंतिम प्रश्न है आज का, मांग खुद तूफान से प्रभावित देश कौन-कौन से हैं? इंपॉर्टेंट है तूफान, क्योंकि ये तबाही अभी मचा रहा है। फिलीपींस में तबाही मचा चुका है, चाइना में भी मचा चुका है, और आगे हांगकांग में भी इसके मचाने की लिए ऐसा, अ, मतलब वहाँ की ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है, तो वहाँ तैयार किया जा रहा है लोगों को कि इससे कैसे बच सकें। तो उपयुक्त दोनों इसका आंसर हो जाएगा, चीन और फिलीपींस। अमेरिका में ये नहीं है, अमेरिका में दूसरा है, अमेरिका में है कौन सा, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो आप कमेंट बॉक्स में इसको बताइएगा। और ये मांगतुंग की जो बात करें तो ये हांगकांग में अत्यधिक सतर्कता बढ़ती जा रही है। एक सौ बासठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ चलती हैं और इससे पहले ये तूफान हांगकांग से गुजरा था, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा वहाँ तबाही नहीं मचाई थी इसने। फिलीपींस और चीन में ये जा चुका है। चीन का जो सबसे ज़्यादा आबादी वाला क्षेत्र है, प्रांत है, क्वांगडोंग, वहाँ ये पहुँच गया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं रिवीजन प्रश्न जिसका उत्तर आपको देना है। अभियंता दिवस 15 सितंबर को किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों के खरीदने का उद्देश्य क्या होता है? कमेंट बॉक्स में आप टाइप करेंगे। नुआखाई का त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में इन तीनों प्रश्नों का उत्तर आप देंगे, मुझे निश्चित तौर पर विश्वास है। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगेगा दूसरों तक पहुंचाइएगा, वो भी लाभ उठाएँ। आप दूसरों की जितनी मदद करेंगे ऊपर वाला आपकी उतनी मदद करेगा, है ना। मैं भी मदद के तौर पे ही एक क्लास चलाता हूँ, ये मत सोचिएगा कि बड़ा बहुत सारा पैसा यूट्यूब दे देता है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, आप लोग अगर लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, व्यू बढ़ते हैं तो हौसला ज़रूर बढ़ता है। डाउनलोड Pdf आप कर सकते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ telegram चैनल से। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल को, जिससे आपको आगे की वीडियोस प्राप्त हो जाएं। बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको वीडियो खोजना ना पड़े, नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आसानी से आप लगातार वीडियोस देख के अपनी तैयारी अपडेट कर सकें। वीडियो देखने के लिए, सपोर्ट करने के लिए और जो लोग उत्तर दे रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best.